हेलो गाइज, वेलकम बेक टो मैं चैनल, यौर हेल्दी डोस में आपका स्वागत है, आज यहां पे मैं आपके साथ अपनी अफ़तारी शेयर करी हूँ, जो के मैंने बनाई थी अफ़तारी के लिए श्यामी कबाब, यहां पे मैंने आदा किलो कुटा हुआ खीमा ले लिया है जिसे मैं प्रेशर कुकर में डाल रही हूँ, और फिर मैंने यहां पे चैनल की डाल थोरह 10-15 मिनिट के लिए भिगा के रखी थी, तो यह भी कुकर में डाल दूँगी, खीमे के साथ में, यानि यह मैंने खीमा लिया है, मैंने आदा किलो और इसमें मैंने आदा पाओ, या इसके बाद यहां पे मैं डालूँगी गरम मसाला पाउडर, तर्मरिक पाउडर, यानि की हल्दी पाउडर डालूँगी, और मसालों में हमें सिफ डालना है जिंजर और गार्लिक पेस्ट, जो के मैंने वन वन तीस्पून लिया था, क्योंकि यह कबाब बना रहे हम, शामी कबाब बन रहे है, तो उसके लिए जादा जिंजर गालिक पेस्ट नहीं यूश करना है, क्योंकि कबाब में फिर अद्रक लसन की बहुत जादा इसमेल आती है, और हाफ टीस्पून मैंने जीरा डाला है, उसके बाद पानी अट की हूँ, टू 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 टेबल स्पू मैंने पानी डाल के कुकर को सीटी लगाने के लिए रख दिया, यहाँ पे पूरा कीमा गल चुका था, देख सकते आप, दो से तीन मैंने सीटी लगाया है, इसके बाद में मैं इसे प्रोसेसर में डाल रही हूँ, अगर आपके पास चॉपर है या मिक्सी जार है, तो आप मैं भी डाल के इसे पीस सकते है, इदम फाइन कंसिस्टेंसी इसकी चाहिए, अच्छे से इसे पूरा चॉप कर देना है, यानि के फाइन पीस लेना है, फाइनली, यहाँ पे मैं फ्रोजन ग्रीन चिली जाल रही हूँ, अगर आपके पास अखे तो आप काट के डाल सकते है फिर मैंने आधा प्यास डाला है, इसी हाथ से चॉप करके और थोड़ी सी कोतमीर डाल रही हूँ, ऐसी वाश करी ही, मैंने कोतमीर को और बस थोड़ी सी काट के डाल रही हूँ, जो भी हम लगोंने कीमे का मिक्स्चर पीसे थे, उसी के साथ मैं इसे अच्छे से मिक्स कर ल कर ली ती जो के मैंने दो अंडा इसके लिए फेट लिया है बस इसे अंडे में कोट करके शैलो फ्राइ करना है मेर जो नॉर्मल रोटी का तवा होता है उसी पे ही मैं इसे फ्राइ कर रहूं मीडियम से सिलो आज पर मैंने इसे कुक किया था क्योंकि अल्रेडी खीमा वगेरा सब कुक्त है तो हमें जादा इसे टाइम तक रखने की ज़रुवत नहीं है बस अंडा कोट करना है अंडे में डिप करके इसे फोरनली शेलो फ्राइ करना है उलट उलट करते वे और मैं फोर्क के help से इसे turn कर रही हूँ, flip कर रही हूँ फोर्क से बहुत easily हो जाता है और इसे मैंने एक paper रख दिया था जो newspaper होता है वो tail जादा absorb करता है तो मैं tissue अगरा नहीं prefer करती हूँ guys अगर आपको चाहिए तो वो optional है आप tissue use कर सकते है बट जो newspaper होता है मैं को ऐसा लगता है कि उसमें जादा तेल absorb हो जाता है, tissue paper जो है गल जाता है पुरा फटने लगता है तो tissue paper में इतना तेल नहीं absorb होता है इसी तरीके से मैंने जितने भी शामी कबाब बनाये थी, जितनी टिक्या थी वो पूरी fry कर दी, यहां पर बड़ी असा शामी कबाब बनके ready है इसकी बाताज मैं गई थी, यहां पर fruit market जो के वाशी का सबसे बड़ा market है मैं every month normal days में भी even रमजान नहीं मैं बोल रही हूँ खाली यहने normal days में भी मैं वहीं से fruits लाती हूँ क्योंके market rate के fruit बहुत जादा costly होते है और AVMC market में बहुत reasonable wholesale rate में fruits मिलते है तो यह मैंने रमजान के लिए लेके आई हूँ कुछ fruits जो के jam है 10 kg jam मतलब के musk melon, then 10 kg मैंने papaya ली हूँ यहां पर जो के इसको कागस में फोल्ड करके wrap करके रखना पड़ता है क्योंके थोड़े कच्छे पक्के होते है तो 8 से 10 दिन का fruit से यह पूरा यहां पर मैंने fig ले ली हूँ फिग याने के अंजीर फ्रेश अंजीर के डबे है यह चार डबे लीती जो के एक एक किलो के कॉंटिटी है इसके तो चार किलो का अंजीर ले लिया है और इसके बाद यहां पर मैंने लिए पाइनापल जो के 10 kg है 10 kg बोले सो पास से 8 चार पीसी से इसमें देन मैंने चीकू ले लिया है 10 kg पुरा यह गोड इसका बोरी ले लिया है मैंने और यह तो sweet tamarind है जो के मेरी नीस के लिए उसको बहुत पसन है sweet tamarind तो यह एक ही डबा कीजिए और मेरी इफटारी मैंने आप लोगों के साथ share कीजी कुछ खास तो नहीं था बट थोड़ा बहुता बट subscribe कीजिए बाई